नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
इंडी गठबंधन की बैठक में शामिल होंगे सीएम चंपई व कल्पना सोरेन। एक जून को दिल्ली में इंडी गठबंधन की बैठक होगी और इस बैठक में चंपई सोरेन व झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री की पत्नी कल्पना सोरेन भी शामिल होंगी। यह बैठक कांग्रेस प्रमुख मल्लिकार्जुन खड़गे ने बुलाई है। लोकसभा चुनाव में अपना प्रदर्शन का आकलन करने और नतीजों से पहले अपनी रणनीति तैयार करना इस बैठक का एजेंडा है। एक जून की दोपहर प्रस्तावित बैठक दिल्ली में बुलाई जाएगी। इस दौरान देश में आखिरी चरण का मतदान चल रहा होगा। सूत्रों के अनुसार इस बैठक में विपक्षी नेता 4 जून के नतीजों से पहले अपनी रणनीति पर चर्चा करेंगे और सात चरण के चुनाव में अपने प्रदर्शन का आकलन भी करेंगे। होटवार जेल में हेमंत सोरेन से मिले मुख्यमंत्री चंपई सोरेन। सातवें और अंतिम चरण के लोकसभा चुनाव के लिए वोटिंग से पहले झारखंड के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने रांची के होटवार स्थित बिरसा मुंडा सेंट्रल जेल में सूबे के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात की है। चंपई सोरेन शुक्रवार को सुबह झारखंड के पूर्व सीएम से मिलने के लिए पहुंचे। बताया जा रहा है कि लोकसभा चुनाव के बाद की परिस्थितियों पर चर्चा के लिए चंपई सोरेन ने हेमंत सोरेन से जेल में मुलाकात की है। लोकसभा चुनाव के लिए वोटिंग के बीच शनिवार को दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ बने महागठबंधन इंडिया की बैठक बुलाई गई है। बैठक में भाग लेने के लिए चंपई सोरेन और हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन भी दिल्ली जाएंगी। बता दें, इंडिया के नेता दावा कर रहे हैं कि इस बार केंद्र में उनकी ही सरकार बनने जा रही है। गठबंधन के नेता यह भी दावा कर रहे हैं कि झारखंड की सभी चौदह लोकसभा सीट पर उसके उम्मीदवार जीत रहे हैं। झारखंड में लू लगने से 28 की मौत। झारखंड में लू और जानलेवा हो गई है। यहाँ पिछले 24 घंटे के दौरान भीषण गर्मी के कारण 28 लोगों की मौत हो गई है। इसमें पलामू और चतरा में आठ आठ, गढ़वा में पाँच, कोल्हान के जिले में तीन, धनबाद में दो और हजारीबाग रामगढ़ में एक एक व्यक्ति की मौत हो गई है। बता दें कि इससे पहले 29 मई को भी राज्य में पाँच लोगों की मौत हुई थी, जबकि 30 मई को 14 मौतें हुई थी। इस हिसाब से लू से राज्य में शुक्रवार रात तक सैंतालीस मौतें हो चुकी है। राज्य के पलामू, गढ़वा और आसपास के इलाकों में शुक्रवार को हुई भीषण गर्मी जारी रही। गढ़वा का तापमान छियालीस पॉइंट पाँच और मेदिनीनगर का तापमान छियालीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं रांची के मौसम में शुक्रवार को बदलाव देखा गया है। यहाँ दिन भर बादल छाए रहे, इस वजह से अधिकतम तापमान पैंतीस पॉइंट छः डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। चमगादड़ों की मौत के कारणों का पता लगाएगा पशुपालन विभाग। राज्य के विभिन्न जिलों में चमगादड़ों के मरने की सूचना पर पशुपालन विभाग गंभीर है। पशु स्वास्थ्य एवं उत्पादन संस्थान कांके के निदेशक डॉक्टर सनत कुमार पंडित ने सभी जिलों को इसके लिए अलर्ट करते हुए चमगादड़ों की मौत के कारणों की जांच कराने की हिदायत दी है। डॉक्टर पंडित ने कहा है कि सभी जिलों को कहा गया है कि उनके क्षेत्र में यदि असामान्य रूप से चमगादड़ की मौत हो रही है या किसी अन्य पशु पक्षी की भी असामान्य मौत हो रही है तो उस पर पैनी नज़र रखे।
हालांकि उन्होंने कहा है कि विभिन्न जिलों में चमगादड़ों की मौत की सूचना है, लेकिन प्रथम दृष्टया यह मौतें गर्मी के कारण ही हो रही है, लेकिन मौत के कारणों की जांच जरूरी है। इसलिए सभी जिलों को कहा गया है कि उनके यहाँ यदि चमगादड़ या किसी अन्य पक्षियों की मौत हो रही है तो उसका सैंपल कलेक्ट भेजे। अभी किसी जिले से सैंपल नहीं आए हैं। सैंपल मिलने के बाद उसे आईसीएआर के कोलकाता स्थित लैब भेजकर जांच कराई जाएगी। जांच के बाद ही पता चल सकेगा कि चमगादड़ों की मौत का कारण क्या है। Jharkhand के दुमका, राजमहल व गोड्डा के हर बूथ की कंट्रोल रूम से होगी मॉनिटरिंग। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर Jharkhand के दुमका, राजमहल और गोड्डा लोकसभा क्षेत्र में शनिवार को मतदान है। राजमहल में 14 और गोड्डा एवं दुमका में उन्नीस उम्मीदवार हैं। Jharkhand के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने जानकारी दी है कि दुमका, राजमहल और गोड्डा के हर बूथ की कंट्रोल रूम से वेबकास्टिंग के जरिए मॉनिटरिंग की जाएगी। प्रत्येक बूथ पर अंदर और बाहर एक एक कैमरे लगाए गए हैं। पर्यवेक्षक भी पूरी स्थिति पर अपनी नज़र बनाए हुए हैं। उन्होंने बताया है कि मतदान केंद्रों पर मतदान कर्मी पहुंच गए हैं। सभी मतदान कर्मी मतदान के बाद उसी दिन वापस लौटेंगे। चुनाव वाले क्षेत्र से जुड़े बिहार और पश्चिम बंगाल की सीमा सील कर दी गई है। वे शुक्रवार को धुरवा के निर्वाचन सदन में प्रेस वार्ता कर रहे थे। पलामू में गर्मी ने ले ली सत्रह लोगों की जान। Jharkhand के पलामू जिले में आसमान से बरस रही आग और लू के थपेड़े ने दो दिनों में सत्रह लोगों की जान ले ली है। गुरुवार को सात जबकि शुक्रवार को हीट वेव व भीषण गर्मी के कारण दस लोगों ने दम तोड़ दिया है। तीस मई को जानलेवा गर्मी से Jharkhand में तेईस लोगों की मौत हो गई थी। वहीं शुक्रवार को पलामू का अधिकतम तापमान छियालीस डिग्री सेल्सियस रहा, जबकि न्यूनतम तापमान इकतीस पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। बता दें, पलामू के मोहम्मदगंज थाना क्षेत्र के केंदुआ गांव निवासी दिनेश साव, वहीं कजरात नवाडीह रेलवे स्टेशन में कार्यरत ट्रैकमैन मुकेश मीना की हीट वेव की चपेट में आने से मौत हो गई है। भारतीय नौसेना अग्निवीर की अंतिम तिथि बढ़ी। भारतीय नौसेना ने Agniveer senior secondary recruit, SSR matric recruit, MR की पदों पर भर्ती के लिए पंजीकरण करने की समय सीमा बढ़ा दी है। जो उम्मीदवार इच्छुक हैं वो इस आवेदन को भर सकते हैं। आवेदन करने के लिए उम्मीदवार को अग्निवीर के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन के माध्यम से पाँच जून तक आवेदन कर सकेंगे। बता दें, भारतीय नौसेना अग्निवीर परीक्षा के लिए पंजीकरण करने के लिए उम्मीदवारों को पाँच सौ पचास रुपये का भुगतान शुल्क जमा करना होगा। वहीं आधिकारिक सूचना के अनुसार आवेदन प्रक्रिया के दौरान जमा किए गए विवरणों को सही करने के लिए उम्मीदवारों के पास आवेदन अवधि समाप्त होने के बाद तीन दिन की सुधार करने का समय दिया जाएगा। गर्मी में कुत्ते हुए खूंखार, रांची में एक महीने के अंदर 750 लोगों को काटा। बढ़ती गर्मी में डॉग बाइट के मामले में वृद्धि हुई है। पिछले एक माह में सदर अस्पताल में डॉग बाइट के 750 मामले सामने आए हैं, यानी कि हर दिन 25 नए मामले सामने आए हैं। यह संख्या किसी दिन 40 तक भी पहुंच जा रही है। डॉक्टरों का मानना है कि गर्मी में कुत्ते विचलित हो जाते हैं, जिस वजह से डॉग बाइट के केस बढ़ते हैं, जबकि इससे अधिक मामले वर्षा के मौसम में आते हैं। उस समय इनके ब्रीडिंग का वक्त होता है और ऐसे में ये आपस में ही उत्तेजित होते हैं।
Civil surgeon doctor Prabhat Kumar बताते हैं कि डॉग बाइट के मामले पिछले दो माह में बढ़े हैं, लेकिन इसके लिए अस्पताल के पास पर्याप्त मात्रा में एंटी रैबीज वैक्सीन है, जिसे आसानी से उपलब्ध कराया जा रहा है। रिम्स में अधिकतर मामलों में एंटी रैबीज वैक्सीन नहीं मिल पाता है, जिसके बाद मरीज को सीधे सदर अस्पताल रेफर कर दिया जाता है। यहाँ पर मरीज को पूरा डोज दिया जाता है, जबकि कुछ मामलों में रिम्स में इमरजेंसी में आए गंभीर डॉग बाइट के मरीज को पहला डोज उपलब्ध कराया जाता है। Jharkhand में अंतिम चरण की सीटों पर अड़तालीस हजार जवान तैनात। Jharkhand पुलिस ने लोकसभा चुनाव 2024 के सातवें और अंतिम चरण के चुनाव में अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। गोड्डा, दुमका व राजमहल में चुनाव के दौरान अड़तालीस हजार अतिरिक्त जवानों को तैनात किया गया है। यहाँ Jharkhand पुलिस के अलावा सीआरपीएफ के जवान की भी तैनाती हुई है। इन सीटों से जुड़े बासठ सौ अंठावन बूथों पर पुख्ता सुरक्षा व्यवस्था इन संसदीय क्षेत्रों से बंगाल व बिहार की सीमा सटती है, जहां चौकसी बढ़ा दी गई है। इसमें कुछ क्षेत्र पार्टी विशेष के प्रभाव वाले हैं, जिसे चिन्हित करते हुए सुरक्षा बलों को वहां की संवेदनशीलता व अति संवेदनशीलता के आधार पर तैनात किया गया है। वहीं पूर्व की ग्यारह संसदीय सीटों पर शांतिपूर्ण चुनाव कराने से Jharkhand पुलिस का मनोबल ऊंचा हुआ है। अंतिम चरण के दौरान भी पुलिस सतर्क है और इस क्षेत्र से गुजरने वाले स्टेट व नेशनल हाईवे पर चेकिंग अभियान जारी रखी गई है। पलामू सेंट्रल जेल में कैदी हुआ बेहोश, इलाज के दौरान मौत। Jharkhand के पलामू जिले के मेदिनीनगर केंद्रीय कारागार में कैदी संजय वर्मा की मौत हो गई है। शुक्रवार की दोपहर पौने दो बजे इलाज के दौरान कैदी की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि मृतक संजय शर्मा पलामू जिले के हैदरनगर का रहने वाला था। इस संबंध में मेदिनीनगर केंद्रीय कारागार के जेल अधीक्षक भागीरथी कारजी ने बताया है कि संजय मानसिक रूप से अस्वस्थ था, इसका इलाज चल रहा था, इसी दौरान उसकी मौत हो गई है। वह 2017 से सेंट्रल जेल में था। बता दें, पलामू जिले की मेदिनीनगर सेंट्रल जेल में बंदी संजय शर्मा के इलाज के दौरान मौत हो गई है। धन्यवाद।